नमस्कार दोस्तों मैं रून आप सब लोगों का स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल दा मेडिकल गुरू में दोस्तों बदलते मौसम में मौसमी बीमारियां उन लोगों को ज़्यादा तंग करती हैं जिनकी जीवन शक्ती यानि की इम्मुनिटी कमजोर हो गई है ऐसे लोगों को चाहिए कि वे अपने शरीर की रोग प्रतिरोधक शम्ता यानि इम्मुनिटी को बहतर बनाए रोग प्रतिरोधक शम्ता विक्सित होगी तो कई बड़ी बीमारियां और इन्फेक्शन से भी शरीर खुद बखुद अपना बचाओ कर लेगा जिन्दा लोगों में रोग प्रतिरोधक तंत्र यानि की इम्मुन सिस्टम नाम का एक ऐसा मेकैनिजम होता है जो इन बैक्टिरिया वाइरस और माइक्रोब्स को शरीर से दूर रखता है इन्सान के मरते ही उसका इम्मुन सिस्टम भी खत्म हो जाता है और शरीर पर हमला करने की ताक में बैठे माइक्रोब्स बोडी को अपनी गिरफ्ट में ले लेते हैं यानि हमारे शरीर के भीतर एक प्रोटेक्शन मेकैनिजम है जो शरीर की तमाम रोगों से सुरक्षा करता है इसे ही शरीर की रोग प्रतीरोधक शम्ता कहते हैं आई जानते हैं डिफैंस मेकैनिजम यानि की प्रतीरोधक तंत्र इम्मुन सिस्टम कैसे काम करता है वातवरण में मौझूद तमाम बैक्टिरिया और वायरस को हम लगतार सास के जरीए अंदर लेते रहते हैं लेकिन ये बैक्टिरिया हमें नुकसान इसलिए नहीं पहुँचा पाते क्योंकि हमारा प्रतिरोधक तंत्र यानि इम्यून सिस्टम इनसे हर समय लड़ते हुए इन्हें हराता रहता है कई बार जब इन बाहरी किटानों की ताकत बढ़ जाती है तो ये शरीर के प्रतिरोधक तंत्र को भेज जाते हैं नतीजन कई मौसमी बीमारियां हमें घेर लेती हैं सर्दी जुकाम इस बात का संकेत है कि आपका प्रतिरोधक तंत्र किटानों को रोक पाने में नाकाम्याब हो गया है कुछ दिन में आप ठीक हो जाते हैं इसका मतलब ये है कि तंत्र ने फिर से जोर लगाया और किटानों को हरा दिया अगर प्रतिरोधक तंत्र ने दुबारा जोर ना लगाया होता तो इनसान को जुकाम सर्दी से कभी रहती नहीं मिलती ज्यादातर लोगों में विमारियों की मुख्य वज़े वाइरल और बैक्टेरियल इंफेक्शन होता है जिनकी वज़े से खांसी जुकाम से लेकर खसरा मलेरिया जैसे रोग हो सकते हैं इन इंफेक्शन से शरीर की रख्षा करने का काम ही करता है इम्यून सिस्टम आईए जान लेते हैं वो कौन-कौन सी चीज़े हैं जिन्हें खाने से आप अपनी इम्यून सिस्टम यानि प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ा सकते हैं नमबर एक खटेफल श्वेत रख्ष कोशिकाओं यानि वाइट ब्लड सेल्स आपके शरीर को सामान्य संक्रमणों और बिमारियों से बचाने के लिए जानी जाती हैं लेकिन शरीर खुद इनका उतपादन नहीं कर पाता है विटामिन सी को सफेद रख्थ कोशिकाओं के उतपादन को बढ़ाने के लिए कागर माना जाता है विटामिन सी का सेवन बढ़ाने के लिए रोजाना खटे फल जैसे संतरे और अंगूर का सेवन करें यह नैचुरल तरीका आपकी इम्म्यूनिटी बढ़ाने में मदद करेगा नमबर दो ब्रॉकली हरे रंग की सबजी में विटामिन A, विटामिन C, विटामिन E और बहुत सारे फाइबर होते हैं यह एंटी ऑक्सिडेंट योगिकों में भी सम्रिद होती है यह सभी गुन ब्रॉकली को प्रतिरक्षा बढ़ाने के लिए एक महान भोजन बनाते हैं अगर आप भी नैचुरल तरीके से इम्मिनुटी पावर बढ़ाना चाहते हैं तो रोजाना ब्रॉकली का सेवन करें नमबर तिन लैसुन लैसुन कई स्वास्तलाब प्रदान करने के लिए जानी जाती है लैसुन बीपी को प्रतिबंदिक करने यानि के कंट्रोल करने और धमनियों को सक्त होने से रोकने में मदद कर सकती है लैसुन को पहले से ही फ्लू और इंफेक्शन से लड़ने के लिए इस्तिमाल किया जाता रहा है आप भी लैसुन का सेवन कर नैचुरल तरीके से इम्मिन सिस्टम को बहतर कर सकते है नमबर चार अदरक अदरक में पाए जाने वाला एक योगिक खासी गले में खराश्ट और सूजन वाली बीमारियों से लड़ने में प्रभावी माना जाता है अदरक कॉलेस्ट्रोल के स्थर को कम करने और इस्थिर करने में भी मदद कर सकता है ऐसे इम्मिनिटी बढ़ाने के लिए अदरक का सेवन करने से बिलकुल भी ना चुके नमबर पांच हल्दी हल्दी का उपयोग सदियों से सूजन और संक्रमन से लड़ने के लिए उपचारात्मक प्रियोगों में किया जाता रहा है प्राचिन दवाय साबित करती रही है कि हल्दी जिसमें कक्रियमिन योगिक की उच्छ मात्रा होती है एंटी ऑक्सिडेंट में भी समर्दोती है हल्दी हृदे रोगों कैंसर और अलजाइमर के रोक को रोकने में भी मदद कर सकती है रोकथाम इलाज से बहतर है हम सभी ने से कई बार सुना है वाइरस की महामारी और परचंड फुलू की इस अबधी के दौरान इन फूड्स को डाइट में शामिल करने का यह एक सही समय है इन चीजों से आपकी इम्मिनोटी डबल हो जाएगी और किसी भी बिमारी के फैलने पर आपको और आपके परिजनों को इससे सुरक्षा मिलती रहेगी वीडियो में बस इतना ही है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जादा से जादा लाइक और शेयर करें और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे दिये हुए बैल आइकन को दबा दे ताकि दूसरों को भी हमारी इस जानकारी से फाइदा मिल पाए अगली बार फिर में लेगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार